हेलो गाइज विल्कम बाग तो माई चैनल एडूटेंवेंट एंड मैं हूँ समिता सिंग आपके एडूकेटर पॉर फिप्टी फाइब सब्सक्राइब कर लिए हैं अगर आपने उन सेशन को नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं यूटीब पर जाकरके यह आपके सामने कॉटेंट्स जो आपको पใชफने हैं इन कॉटेंट्स में हमने इवलियशन और इंडस्टेयरण रिलेशन की बात की अम पढ़ रहा थे जिसमें हम Hanukkan क्या कंचेट्वीनी इशेटशन के बाद हम डिस्प्यूरट पर भी बात करेंगे find पर ये उ 한데 आंशीनरी पर बात करेंगे क्यासिनरीं इंड़री इस क्यू टाइम पर कोड़ेंगरिट ठीट कर सब्सकेंट पर यह सब्सक्राइब से अब करेंगे जore OUT कर एंजिकों कोड़ार्य कान गल्सक्राइब तॉपिक सब्सक्राइब है है अगर आपने नहीं देखा है उन सेशन को लब देख सकते हैं राइट सो हमने यह सारे टॉपिक्स जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं यह लास्ट सेशन में किया था आज का हमारा जो टॉपिक होगा बात करेंगे कर मैनेजमेंध कर आप उसके बात करेंगे सेवल मानेजमेंट थिंकर्स अल्सकत का वस्के बात करेंगे आजर आपको टॉपिक्स उसक्ट है management thinkers है management thinkers की क्या रोल रहे हैं आपको आपके सामने देखने को मिलेगा सबसे पहले बात करेंगे Robert Owen का क्या रोल रहा है management thinking है so Robert Owen was an outstanding pioneer of management thought he started a factory at Manchester for manufacture of textile machinery and in 1800 so Robert Owen को बहुत the outstanding pioneer of management thought बोला जाता है और उन्होंने क्या start कि था उन्होंने start कि एक factory को Manchester में for for manufacturing the for manufacture of for the manufacturing manufacture of textile machinery textile machinery को manufacture करते थे उनकी इंडस्ट्री में उनकी organization में उनकी factory में यूपिल से in the year in the era 1800 he became the managing director of Colton Twist Company के managing director बने he carried out experiments in the group of textile mills he managed during the period of 1800 and 1828 अठारा सब से अठारा सब्टीएट तक के के बीच में उन्होंने उन्होंने क्या यूपिल आउट किया experiment in the group of textile mills he managed during the period of 1800 and 1828 and introduced many social reforms और उन्होंने बहुत सारे social reforms को introduced किया he also begin cooperative movement in 1828 in in rochette rossdale england ringland में उन्होंने rossdale नाम का जो movement था उस cooperation में उन्होंने भाग लिया robert owen has been referred to as the father of personal management robert owen को father of personal management भी कहा जाता है so अगर आपको question पूछा था पूछता है कि robert like who is the you know father of personal management then you can answer that robert owen is known as you know father of personal management right throughout his life he worked for building up of a spirit of cooperation between the workers and management so उन्होंके पूरी life का जो span था उन्होंने क्या किया build किया spirit of cooperation between workers and management so उन्होंका क्या था था कि management और workers के बीच में employer and employees के बीच में एक cooperation होना चेह भी का बिना because बिना cooperation के कोई भी जीच पॉसिबल नहीं है right he also took active part in the introduction of british factory act 1819 उन्होंका जो एक में रोल था factories act में और ब्रिटिस factory act 1819 जो ब्रिटिस factory act 1819 था उसमें भी उनका बहुत ज्यादा बहुत अच्छा active role था he was greatly admired for giving human treatment to the workers उनको किस नाम से जाना किस वज़े से जाना जाता है क्योंकि उन्होंने human को human की तरह समझा human को उन्हें बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रीट किया यह नहीं कि organization में काम करने वाला इंसान नहीं है individual person उसकी कोई value नहीं वह काम किया 9 गंटे यह 10 गंटे यह 12 गंटे आया किया और चला गया उसके बदे में उसको सेर्थी दी नहीं नहीं उनका उनका जो में फोकस था इंप्लोई पे था कि जो को एक human being organization में काम कर रहा है उसको उसके लिए अच्छा सोजा जाना चाहिए उसके welfare की बात की जाने चाहिए उनके साथ अच्छा manager's job उन्होंने क्या उन्होंने क्या उत्देश किया दिया कि personal management क्या करता है प्रेज डिविडेंट्स तुदे employer जो personal management है उससे क्या होता है कि जो employers है उनको love मिलता है personal management से चीजह अगर management है systematic way में तो उससे क्या automatically management को ही फायदा होने वाला है and is an essential part of every manager's job और यह एक बहुत ही important part होता है हर you know job करने वाले person को के लिए जो person किसी को organization manager level पर काम कर रहा है तो उसके लिए यह बहुत जरूरी है right so next देखेंगे Charles Babbage ने क्या कहा Charles Babbage was a leading British mathematician at Cambridge University from 1828 to 1839 he invented a mechanical calculator in 1822 he advocated work measurement cost determination and wage incentive in factories he is best remembered as the inventor of the analytical engine which was the forerunner of the modern computer in 1832 Babbage published his famous book on the economy of machinery and manufactures he stressed the importance of division of physical and mental labors suggested the idea of profit sharing and begin observing and timing and timing work his vision was that of improving efficiency through the application of scientific techniques so Charles Babbage का क्या main motto था Charles Babbage सब first of all आप जानेंगे कि जो Charles Babbage थे वो mathematician थे Cambridge University में till the time period of 1828 to 1839 so 1839 तक वह वहां के Cambridge University के mathematician रहे Charles Babbage he invented a mechanical calculator उन्होंने क्या invention किया उन्होंका जो invention था वो calculator you know mechanical calculator का उन्होंने इंवेंशन किया in 1822 1822 में he advocated work measurement उन्होंने work measurement पर बात की cost determination पर बात की एंड कुवेज incentives in factories पर बात की he is best remembered as the inventor of the analytical engine उनको best analytical engine के नाम से भी inventor के नाम से भी जाना जाता है किसको Charles Babbage को you know which was the the forerunner of the modern income tutor in 1832 Babbage published his book famous book on the earth on the economy of machinery and manufacturers so जो उन्होंने जो फिजिकल एक परसन का जो एक फिजिकल एंड मेंटल लेबर होता है जो काह ऐसा नहीं है कि जो इंसान फिजिकली काम कर रहा है वही काम कर रहा है नहीं उनके according जो इनसान mentaly एक चेर पर बैठकर सोच रहा है कुछ कर रहा है कुछ technique लगा रहा है तेखनीक के बारे मिरे सोच रहा है तो हो भी एक work ही है उसको भी उन्होंने इनक्तिर किया औन्होंने फिजिकल के साथ साथ mental work को भी consider किया, उनने division किया कि labor कई तरह के होते हैं means, दो तरह के होते हैं, एक तो physical labor होता है, दूसरा mental labor होता है, suggested the idea of profit sharing and begin observing the time and time work his vision was that of improving efficiency throughout the application of scientific techniques so, उनका क्या था, मेर जो motive था, improve करना efficiency किसी भी परसन के efficiency को improve करना through the application of scientific techniques right, थर्ड देखेंगे Daniel C. McCollum उनने क्या बोला था that is, Daniel C. McCollum tried to find solutions to managerial inefficiencies which were flogging the railroads at that time, his approach to run the railroad was one of the system commonness reports and control he initiated job description made promotions on the basis of merit and insisted that those in charge of specific operation were both responsible and accountable for their success and failures So, Daniel C. McCollum was the focus that if any person or any organization is working on his work then he has to appreciate it and if he has to do it then he has to do it and if he has to do it then he has to do it then he has to do it उसके success और failure दोनों का key responsibility उसी person के हाथ में होती है, जो person कर रहा होता है, एक individual के हाथ में ही उसके success और उसके failure की चाबी होती है, और वहीं उसके लिए accountable होना चाहिए, right? So, उनके according क्या था कि अगर काम कोई भी person, organization के अंदर काम कर रहा है, तो उसके merit के basis पे उसको reward देना चाहिए, अगर वो काम खराब कर रहा है, तो उसको punishment देना चाहिए, तो यह चीज उन्होंने डवलप की organization के अंदर, John डवलप ने क्या कहा था, we'll see here, That is the contribution of John Dunlop was given in the 1950s, in the form of tripartism system approach, So, हमने उपर देखा कि system approach is given by John Dunlop, और उन्होंने किस form में काम किया, tripartism के form में काम किया, According to this, industrial relations consist of three agents, क्या वो तीन agents से हम देखेंगे, management organizations, So, John Dunlop के according system approach के अंदर, उन्होंने देखा, management organizations, सबसे पहले उन्होंने focus किया, management organization पे, कि management किस तरह से organized होना चाहिए, उसका क्या organization होना चाहिए, Workers and government agencies किस तरह से वो कन चाहिए, These actors and their organizations are located within an environment defined in terms of technology, labor and product markets, and the distribution of power in wider society as it impacts upon individuals and workplace. Within this environment, actors interact with each other, negative, negotiate and use economic political power in process of determining rules that constitute the output of the industrial relations system. Right, so this was the, you know, thoughts, you know, you can say, you know, theories given by these, you know, authors. So, next session में हम बात करेंगे, industrial dispute की, ये topic बहुत ही important है, exam perspective से, So, इसको आप जरूर देखेंगे, इस session को आप जरूर देखेंगे, Right, So, तब तक के लिए, keep watching and thank you so much for watching me, thank you very much. .